पब्लिक टीवी आपकी आवाद आज कल महानगर में एक चर्चा बहुत तेजी के साथ हो रही है और चर्चा हो भी क्यों नब जब बात ही शुर्खियों बटवरने वाली हो जी हाँ दरसल हम बात कर रहे हैं गत दिनों भाजपा विधायक का ओडियो वाइरल मामले को लेकर हाला कि मामले में पीडित नहीं माफी नामा भी सुखार कर लिया है और माफी नामा भरा वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है लेकिन अंकित अगरवाल के इस माफी नामे भरे वीडियो में एक बात गौर करने वाली है कि आखिर कार वो कारकरता है गौर जिसने ये सब किया अंकित अगरवाल के मताबिक धंकी भराकॉल भाजपा विधायक का नहीं बलकि किसी और कारेकरता का था जिसे विधायक जी ने खूट डाटा तो आपने भी सुना कि अंकित ने खुद स्यूकार किया कि कि वो कोई और कारेकरता है जिसे विधायक जीने खूब डाटा बस यही बात आजकल चर्चा का विश्वय बनी हुई है कि आखिरकार कार्यकरता है कौन जिसने इतनी बड़ी हिमाकत कर डाली और हर दिल अजीज भाजपा के नगर विधायक की चवई को धूमिल करने का काम किया है वीडियो की मताविक नगर विधायक की आवाज में काली गलोच की और विधायक जी की चवई को धूमिल करने का काम किया गया हम तो बस यही चाहते हैं कि ऐसे कार्यकरता का नाम जल्द सामने लाया जाए जिससे कि उसे सजा तो मिले ही साथ ही अन्यपदादिकारी भी उस सेज सतर प्लह सके हाला कि हमने अंकित अगरवाल से इस दुशे पर जानने का प्रियास किया लेकिन संपर्क नहीं हो सका है यदि पब्लिक टीवी इंडिया को उस कार्यकरता के नाम की जानकारी मिलती है तो जल्द ही उसे सामने लाया जाएगा हाँ मेरे संग्यान में आया है कि कोई ओडियो एक चल रहा है और अपने कार्यकरता है अंकित अगरवाल उनके नाम से वो ओडियो चल रहा है तो ऐसा मेरे संग्यान में आया था लेकिन उसमें अंकित अगरवाल जी ना खुद ही उसको खंड़न किया है और खेद भी व्यक्त किया उन्होंने नहीं उनका कहना था कि मेरे वो कुछ गलत फैमी हो गई थी और वो खुद ही कह रहे है अब उसमें कि वो विदहायक जी की आवाज नहीं है बिरू को ऐसा लगा कि उनका है तो मेरे दौरा कोई ऐसा बाची अंके तकरवाल जी से नहीं हुई थी और उसमें वो स्वेम भी इसको खंड़न कर रहे है और अंके तकरवाल हमारा कारट करता है हमारा साथी है इस मामें कोई कारवाई की आगी है और कुछी भी नहीं है उसमें सब ठीक है सब लोग एक है कोई दिक्कत नहीं पब्लिक टीवी आपकी आवाज